हिंदी दिवस निबंध। हर वर्ष 14 सितंबर को संपूर्ण भारत में हिंदी दिवस मनाया जाता है। हिंदी भाषा के प्रति सम्मान प्रकट करने हेतु हर साल हम इस दिन को उत्साह से मनाते हैं। हिंदी भाषा विश्व में बोली जाने वाली मुख्य भाषाओं में से एक है। हिंदी हमारे देश को संस्कृति और संस्कारों का प्रतिबिंब है। भारत देश में अधिकतम लोग हिंदी भाषिक हैं। इसी कारण 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान में हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया। हमारी राजभाषा हिंदी से ही हमें संस्कृति का ज्ञान होता है। हिंदी विश्व की प्राचीन और समृद्ध भाषा है। यह एक सरल भाषा है और किसी को भी इसे बोलने और समझने में परेशानी नहीं होती। यह भाषा पूरे भारत को एक बनाए रखती है। हिंदी दिवस मनाना हमारी राजभाषा के साथ साथ हमारी संस्कृति के महत्व पर ज़ोर देने के लिए एक महान कदम है। यह दिवस हमा, हमारी संस्कृति और मूल्यों से बांधे रखता है। हर साल यह दिन हमें हमारी वास्तविक पहचान की याद दिलाता है। आज के आधुनिक युग में अंग्रेज़ी भाषा का भी अपना स्थान है, पर इस वजह से हम हमारी मातृभाषा को भुला नहीं सकते। आज लोग हिंदी में बात तो करते हैं, पर कई बार उनकी बातों में अंग्रेज़ी शब्दों का प्रयोग होता है। लोगों को अंग्रेज़ी भाषा में बात करने में अधिक गर्व महसूस होता है। इसी वजह से हिंदी के कई शब्द प्रचलन से हट रहे हैं और हमारी भाषा हिंदी को भूलते जा रहे हैं। हमें ऐसे हरगिज़ नहीं होने देना है। हिंदी भाषा के विकास के लिए सभी को एकजुट होकर प्रयास करना होंगे। सभी को हिंदी भाषा का अधिक से अधिक उपयोग करना होगा, तभी हम अपनी भाषा का सही अर्थ में सम्मान कर सकते हैं। Thank you.